नमस्कार दोस्तों मेरे चानेल में आपका फिर से एक बार स्वागत है और दोस्तों शाओमे के मी सेरीज एंड रेड्मी सेरीज के डियोसे का अंदर MIUI 11 का स्टेबल अप्डेर रोलिंग आउट होना स्टार हो चुका है जैसे के अपर शाओमे ने प्रॉमिस किया था उसी तर से पर शेडूल में MIUI 11 का अप्डेर रोलिंग आउट होना स्टार हो चुका है तो दोस्ता आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला कि शाओमी के कौकों से डियोस है जिनके अंदर आपको MIUI 11 अप्डेर के साथ आपको एंडर टेन का भी मेजर अपरेर देखने को मिलने वाला है तो दोस्ता इस वीडियो को शुरू से लेकर लास तक जरूर देखते रहे और अभी तक हमारे चैनलों का सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनलों का सब्सक्राइब भी कर लिजए तो चलिए दोस्ता शुरू करता है आज का वीडियो तो दोस्त जैसी कि आप सभी को पते होगा कि शौमी ने MIUI 11 ने रिलीस करें बाद बहुत ही फास्ट तरिके से जैसा सेडूल लग चुको ता उसी तरह से अपने शौमी के डिवसेस का अंदर MIUI 11 का गलोबल स्टेबल अपडेट पुश कर दिये है दोस्त हाले कि सभी डिवसेस का अंदर जो टेस्टिंग अपडेट है पार्शिल अपडेट या फिर पॉब्लिक रोलिंग अपडेट या पर रिलीस होना स्टार्ट हुच चुका है हाले कि दोसे रिवसेस का अंदर को एंडर स्टेब्ल हुच चुका है जुके एक MIUI 11 बेस अब्डेट होने वाला है और दोस्ता सबसे पहले मैं आपको बताना चाहँगा कि अगर अपका डियोस बहुत ही ओल्ड डियोस है मतलब कि 2018, 2017 या फिर 2016 का बहुत ही ओल्ड डियोस है तो ओल्ड डियोस के अंदर आपको तो दोस्ता उनी डियोस के अंदर आपको Android 10 का अपडेट देखने को मिल जाता है तो सबसे पहले दोस्ता मैंने बाता था कि Redmi K20 Pro, Redmi K20 and Poke F1 जो कि Flexible World के फोंस है ये फोंस के अंदर अल्डरी अपडेट मिलना स्टार्ट हुँच चुका है कि Quarter First है आपको ये पर Android 10 का अपडेट देखने को मिल जाएगा और दोस्तों जहीं से Android 10 का अपडेट मिल जाता है तो सारी के सारी Information Features Review का वीडियो हमारी चैनल पर देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बस ही इंपोर्टेंट वीडियो की बारे में बात करें वाल था मत्त की Information देने वाला था तो दोस्तों मेरे अड़ेट पसना है तो लाइक करो शेर करो अपने दोस्तों के साथ और फिर मिलेंगे कुछ ऐसे ही इंट्रेटिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू बबाई टेक केर